Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और Vue.js की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Code Flow की। सबसे पहले कौन से वाली file रन होगी, उसके बाद में सेकंड file कौन सी होती है, कुछ एक्स्ट्रा Code को रिमूव करेंगे, थोड़ा बहुत Code और ऐड करेंगे। और यहाँ पे एक चीज़ देखो, जब भी आप लोग app.vue यहाँ पे कोई भी व्यू वाली file ओपन करोगे ना, चाहे आप hello world dot vue open कर लो, ये कंप्लीटली वाइट दिख रही हैं, बट जो मेन डॉट जे एस वाली file है ये आपको कलरफुल दिख रही है। इसका रीज़न क्या है? Because main dot J S को तो हमारा Code एडिटर समझ में समझ पा रहा है, because ये हर प्रोजेक्ट में यूज होती है ऑलमोस्ट, राइट। बट व्यू वाली फाइल्स हैं, इनको समझ नहीं पा रहा है हमारा Code एडिटर कि यहाँ पे क्या Code लिखा हुआ है, राइट। सो इसके लिए हमें कुछ प्लगइन्स वगैरह ऐड करनी होगी, वो भी हम लोग करेंगे। यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ विजुअल स्टूडियो कोड। अगर आप कोई और एडिटर यूज़ कर रहे हो, Sublime, Brackets, Notepad plus plus, तो उसके हिसाब से भी प्लगइन्स मिल जाएंगे, आप वो वाली प्लगइन्स भी यूज़ कर सकते हो, राइट। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के पॉइंट्स के साथ में। Code Flow समझेंगे, First Component को समझेंगे, एक्स्ट्रा Code रिमूव करेंगे, चेकआउट करेंगे हमारे चेंजेस इस स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। अभी यहाँ पे देखो काफ़ी सारे Code दिख रहा है आपको, सारा Code हटा दूंगा, ये वाला Code दिखेगा आपको बस इतना सा, ताकि आपको समझ में आए कि कहाँ से कहाँ पे फ्लो जा रहा है और आप इजीली स्टार्ट कर पाओगे Vue.js के Code के साथ में। अच्छा, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन देता हूँ। अगर आप लोग प्लान कर रहे हो डोमेन नेम या, या फिर होस्टिंग परचेज करने का, तो आप परचेज कर सकते हो विद डोमेन रेसर। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। देखो, एक तो ये ट्वेंटी टाइम फास्टर आपको होस्टिंग देते हैं, आपको आपकी वेबसाइट का बैकअप मिल जाएगा, अनलिमिटेड स्पेस एंड बैंडविड्थ मिल जाएगी आपको, सी पैनल का एक्सेस बहुत ही इजीली अवेलेबल है यहाँ पे। देखो, सी पैनल का मतलब क्या है? कंट्रोल पैनल, जहां से आपकी वेबसाइट कंट्रोल होती है। ई कॉमर्स के टूल्स हो गए, चाहे वर्डप्रेस हो गया, जूमला हो गया, या फिर मेजेंटो हो गया, यहाँ पे आपको सारे के सारे मिल जाते हैं। फ्री एसएसएल सर्टिफिकेशन और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको। जब आप वेबसाइट पे जाओगे तो विजिट करके देख सकते हो, और वो भी जस्ट फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। यहाँ से इनके होस्टिंग प्लान स्टार्ट हो जाते हैं, right. So go for it. अच्छा, आप सबसे पहले क्या करते हैं, जो आपको ये वाइट Code दिख रहा है ना कंप्लीटली, इसका सोल्यूशन ढूंढते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जस्ट जो लास्ट आइकन दिख रहा है ना आपको यहाँ वाला, ठीक है, तो यहाँ पे जाओ, एक्सटेंशन सर्च करो व्यू, राइट। सो जैसे आप यहाँ पे लिखोगे, सो यहाँ पे मिलेगा आपको syntax highlight for Vue JS, इसको इंस्टॉल कर लो आप बस, राइट। जैसे आप इसको इंस्टॉल करोगे और उसके बाद में आप आते हो अपने Code के ऊपर, लेट से मैं इसको ओपन करता हूँ, तो अब आप देख सकते हो कि ठीक है, ये कलरफुल दिख रहा है बिल्कुल। अब आपको ये समझ में आ जाएगा, जैसे कि जावास्क्रिप्ट का Code समझ में आ रहा था। अब काम करने में थोड़ा ईजी रहेगा। अच्छा, एक चीज़ और है यहाँ पे, मैं यहाँ पे जाता हूँ तो मैं यहाँ पे फॉर्मेट करने का ऑप्शन मुझे यहाँ पे व्यू फॉर्मेटर दिख रहा है, राइट। ये इसको फॉर्मेट कर दे रहा है, बट ये कहाँ से आएगा, ये आपको बाय डिफॉल्ट नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा व्यू फॉर्मेट, राइट। जैसे ही आप यहाँ पे लिखोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा व्यू फॉर्मेटर, इसको आप इंस्टॉल कर सकते हो, राइट। ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा था, तो अगर आपका कभी भी कोई भी आपको फॉर्मेट वगैरह करना हो Code, तो आप इसके साथ में इजीली कर पाओगे, राइट। यहाँ पे आपको जाना है, व्यू फॉर्मेट करो और देखो ये सारा का सारा Code फॉर्मेट हो जाता है। मैं इसको आगे पीछे करके दिखाता हूँ आपको, कुछ भी ब्रैकेट्स वगैरह कहीं भी आगे पीछे कर लिए और इसको फॉर्मेट कर दो, सारा का सारा कोड अपने आप सेट हो जाएगा, राइट। सो ये हो गया। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि Code Flow जाता क्या है। सबसे पहले आपकी जो ऑन होती है file चलती है, वो चलती है main dot J S. Main dot J S में आपको तीन लाइनों का कोड मिलेगा यहाँ पे। सबसे पहले हम क्रिएट ऐप को इंपोर्ट करते हैं vue JS, यानी कि जो हमारी लाइब्रेरी है vue JS, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे लाइब्रेरी इसलिए कह रहा हूँ because यहाँ पे पैकेज है, वैसे ये फ्रेमवर्क है, राइट, या फिर फ्रेमवर्क भी बोल दो। फ्रेमवर्क से जो इंपोर्ट कर रहे हैं क्रिएट ऐप, ठीक है, ये हमारी vue JS की एप्लीकेशन को क्रिएट करना शुरू करेगी। और कहाँ पे क्रिएट करेगी, ये माउंट कर देगी आईडी ऐप के साथ में। ये आईडी ऐप कहाँ मिलेगी, ये मिलेगी आपको पब्लिक वाली फाइल के अंदर, यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे। That means आपकी vue JS का कोड इस वाले डिव के अंदर काम करेगा। इसके अंदर अगर आपने कुछ भी और एक्स्ट्रा यहाँ पे डिव ऐड कर दिया तो ये इसको अपने आप में रिमूव कर देगी। इससे बाहर आपने कुछ भी लगा दिया तो वो इसको छेड़ेगी नहीं, बिल्कुल भी इसके ऊपर vue JS काम नहीं करेगी। तो हम इस तरीके से इसको ब्लैंक ही छोड़ देते हैं और हमारा काम यहाँ पे करते रहते हैं, ठीक है। मेन डॉट जेएस क्या करेगी, आपके vue JS code को HTML code के साथ में माउंट कर देगी, राइट। उसके बाद में अच्छा यहाँ पे देखो, जब मैं मेन डॉट जेएस ओपन करता हूँ तो यहाँ पे इंपोर्ट हो रही है ऐप, ऐप वो डॉट व्यू वाली फाइल, ये ये इसका टॉप लेवल कंपोनेंट है। हर कंपोनेंट में आपको तीन चीजें मिलेगी और जो भी आप फाइल बनाओगे ना vue JS की, सारी की सारी ऑलमोस्ट कंपोनेंट ही होती है। पहली चीज आपको मिलेगी टेम्पलेट यहाँ पे, जिसमें आप HTML का कोड लिखते हो। दूसरी मिलेगी स्क्रिप्ट, जिसके अंदर आप लिखते हो आपके जावास्क्रिप्ट का कोड। थर्ड मिलेगा आपको स्टाइल, जिसके अंदर आप लिखोगे आपकी CSS, राइट। सो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इतनी CSS दिख रही है आपको, और यहाँ पे है तो CSS मैं यहाँ से हटा देता हूँ फॉर अ मोमेंट, मैं CSS को कमेंट कर दे रहा हूँ यहाँ से। अच्छा, कमेंट नहीं होगी ये वाली, मैं इसको जस्ट रिमूव ही कर दे रहा हूँ डायरेक्टली। जैसे आप इसको रिमूव करोगे तो आपको कुछ ऐसा दृश्य दिखेगा अभी के लिए, because ये साइड में आ गई कंप्लीटली, ठीक है, ऑल राइट। अब इसको समझना थोड़ा सा डेट चाहो तो अब इस पूरे टैग को भी हटा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं जो आगे आने वाली वीडियो होगी ना इसमें वापस से लगा दूंगा, अभी आपको कोड समझा रहा हूँ इसलिए मैं हटा रहा हूँ, ठीक है। देखो सबसे पहले हमने यहाँ, अच्छा मैं इस इमेज को भी हटा देता हूँ, इसकी मुझे अभी के लिए जरूरत नहीं लग रही है, ये भी मैंने हटा दिया। अब आपके पास बचा इतना कोड। ये वाला कोड कहाँ से आ रहा है, देखो हमारे पास ये वाला कोड लिखा नहीं हुआ, हमने बस एक कंपोनेंट ऐड कर रखा है हेलो वर्ल्ड। कंपोनेंट क्या होते हैं इसके लिए आपको अलग से वीडियो मिलेगी, ये वो आपको बताऊंगा आराम से, ठीक है। अभी पहले इस कोड को समझो। टेम्पलेट के अंदर आपने HTML लिखा, जो अभी तक आ रहा है हमारा हेलो वर्ल्ड वाली फाइल से, जो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, ये सारा का सारा हेलो वर्ल्ड वाली फाइल से आ रहा है। इसको डिलीट करके दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या करा, ये फाइल यूज कैसे हुई, इंपोर्ट करा, यानी कि इस फाइल को यहाँ पे हमने लोड करवाया, हेलो वाली फाइल को यहाँ पे लोड करवाया, और बाद में इसको बता दिया कि ये कंपोनेंट है, ठीक है। हमने जब इसको बता दिया कि ये कंपोनेंट है तो अब vue JS ने समझ लिया कि ठीक है इसको मैं HTML में यूज कर सकता हूँ, और इसने यहाँ पे हमने यूज कर दिया। अगर मैं इसको यहाँ से कमेंट कर दूं अभी के लिए, मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको मैं हटा देता हूँ, तो आप क्या देखोगे, ये देखो थोड़ा सा एरर आ गया, because जो हमने कंपोनेंट यहाँ पे लगाया है इसके अंदर कुछ भी है नहीं। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एच वन टैग लगा सकते हो, इस तरीके से। एक एच वन टैग लगाओ, इसको थोड़ा सा रिलोड करो। अब देखो इसने क्या बोला यहाँ पे, हेलो वर्ल्ड कंपोनेंट रजिस्टर है बट यूज नहीं कर रखा, तो क्या करें इसको, यहां से इसको हटा दें। अब अच्छा, अब ये, ये कह रहा है कि डिफाइन भी कर रखा है, इसको यूज नहीं कर रखा, इसको भी यहाँ से हटा दो। तो अब आपकी बन गई है बहुत सिंपल एप्लीकेशन, ठीक है। सो दैट मीन्स यहाँ से हमारा कंपोनेंट था वो इंपोर्ट हो रखा था, वापस से कर देते हैं सब कुछ इतना, ठीक है। आपको समझ में आ गया कि सबसे पहला हमारा मेन डॉट जेएस चली, उसके बाद में ऐप डॉट व्यू चला, इसके अंदर से हमारा हेलो वर्ल्ड इंपोर्ट हो रखा है। इसको यूज करने के लिए तीन चीजें करनी पड़ेंगी। सबसे पहले इसको इंपोर्ट करेंगे, बाद में यहाँ पे कंपोनेंट को रजिस्टर करेंगे और बाद में यहाँ पे इसको चिपका देंगे इस तरीके से। अब हेलो वर्ल्ड में जाते हैं, इसके अंदर भी बहुत सारा कोड हो रखा है, सारा का सारा। सबसे पहले मैं स्टाइल हटा देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए स्टाइल अभी के लिए, ठीक है। यहाँ से आता हूँ, ये मैंने स्टाइल हटा दिया। जैसे मैंने स्टाइल हटाया तो आप देखोगे और भी बेरंग सा हो गया, ये बिल्कुल अजीब सा हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से जितना भी एक्स्ट्रा कोड है इसको हटा दे रहा हूँ, एक चीज रख रहा हूँ बस मैं यहाँ पे। देखो अब यहाँ पे रह गया welcome to your Vue JS app. अब क्या हुआ, ये वाला मैसेज कहाँ से आया, ये वाला एक अलग चीज आ गई, ये मैसेज कहाँ से आया, ये देखो आया है यहाँ से। यहाँ आपने एक प्रॉपर्टी पास करी थी इसके अंदर मैसेज, और यहाँ से आपने कोड पास करा था। यहाँ पे अब इसको समझ में आया कि ठीक है मुझे ये वाला मैसेज यूज करना है, उसको एज ए प्रोप्स इस तरीके से यूज करना है। ये प्रोप्स वगैरह कैसे हैं ये आपको डिटेल में समझ आएगा। अभी ये देख लो कि ये आया कहाँ से मैसेज, ये आया ऐप डॉट व्यू से। इसके अंदर हमने जो पास करा वहां पे हमें दिख गया। अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ welcome to code step by step, तो ये हमें यहाँ से मिल जाएगा। ये देखो अब यहाँ से आ गया, तो हमने जो मैसेज यहाँ से पास करा यहाँ पे दिख गया। ये बस इतना दिखा रहा है कि हम एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट में डाटा को ट्रांसफर भी कर सकते हैं, ठीक है। कंपोनेंट के बारे में डिटेल में बताऊंगा, अभी थोड़ा हो सकता है कि आपको ये लगे कि यार ये क्या कंपोनेंट क्या होते हैं, क्यों बना रखे हैं, एक ही पेज में काम क्यों नहीं कर रहे हैं, बताऊंगा धीरे धीरे आने वाली वीडियोस में। कोड समझ में आ गया। सबसे पहले मेन डॉट जेएस चली, ऐप डॉट व्यू चला, उसके अंदर हमने हेलो वर्ल्ड डॉट व्यू को इंपोर्ट कर रखा है। और इंपोर्ट कर जब हम कंपोनेंट को यूज करो तीन, तीन जगह पे हमें इसको काम करना पड़ता है। सबसे पहले इंपोर्ट करना पड़ता है, उसको कंपोनेंट में रजिस्टर करना पड़ता है और बाद में यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं उसको। ऑलराइट, इजी, कोई कंफ्यूजन नहीं। कुछ भी कंफ्यूजन हो तो मेरे से पूछ लेना कमेंट बॉक्स के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। And bye bye, take care. ये वाला कोड है आपको मिल जाएगा गिटहब के ऊपर, और मैं आने वाली वीडियो के अंदर इस कोड को रीसेट कर दूंगा, और uh, ताकि स्टाइल वगैरह की हमें जरूरत पड़ेगी। और एक नया कंपोनेंट बनाएंगे आने वाली फाइल में, जहाँ पे हेलो वर्ल्ड दिख रहा है ना, यहाँ पे हम कुछ हमारा नाम से कंपोनेंट बनाएंगे, व्यू वर्ल्ड नाम से या फिर कुछ और, ठीक है। सो आपको एक कंपोनेंट बनाने को भी मिलेगा। Bye bye, take care.